वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने रूहानी गुरु श्रील प्रभुपाद की 150वीं जयंती के मौके पर एक यादगारी डाक टिकट और सिक्का किया जारी। वज़ीर आज़म ने अपने खिताब में कहा कि आज भी हम श्रील प्रभुपाद के ख़यालात और पैगामात से हासिल कर रहे हैं रहनुमाई। वज़ीर आज़म ने कहा कि भारतीय रूहानियत इंसानी बहबूद के लिए है मशअल राह। कांग्रेस के ब्लैक पेपर पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का तंज, कहा कि मुल्क की तरक्की पर सियाह टीका है ब्लैक पेपर। वज़ीर आज़म ने राज्यसभा से मुतअद्दिद अरकान पार्लियामेंट की अलविदाई से मुताल्लिक़ अपनी तकरीर में मनमोहन सिंह का किया जिक्र। वज़ीर आज़म ने कहा कि जब भी जमहूरियत की बात होगी मनमोहन सिंह को किया जाएगा याद। हुकूमत ने आज पार्लियामेंट में पेश किया वाइट पेपर। 2014 से पहले की भारतीय मईशत की हालत और गुज़िश्ता 10 बरसों में तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ रही मईशत का भी होगा जिक्र। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन के अमृत उद्यान में तनव्वु के अमृत महोत्सव का किया इफ्तिताह। रिवायती फ़नून, दस्तकारी और सकाफतों के इम्तिजाज से शुमाल मशरक़ी भारत की भरपूर तनव्वु से मुतारुफ कराएगा महोत्सव। बीजेपी ने केरल के वज़ीर आला के एहतजाज पर की सख्त तनकीद। हकीकी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए एहतजाज को बताया सियासी ड्रामा। मुल्क को शुमाल जुनूब में तकसीम करने का भी लगाया इल्ज़ाम। शरह सूद में कोई तब्दीली नहीं। रिजर्व बैंक ने रिपो रेट को छह अशारिया पाँच सिफर पर रखा बरकरार। भारतीय मईशत की शानदार कारकर्दगी जारी। आदाब नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूँ साइमा खान। अब खबरें तफसील से। नाज़रीन, आपको एक निहायत अहम खबर बता दें कि मोदी हुकूमत पिछली यूपीए हुकूमत के दौरान इक़्तिसादी सूरत हाल के बारे में तफसीली मालूमात के लिए पार्लियामेंट में वाइट पेपर लाई है।
सफ़ेद पेपर में 2014 से पहले की भारतीय मईशत की हालत का तफसील से जिक्र किया जाएगा। काबिल ज़िक्र है कि मोदी हुकूमत ये कहती रही है कि 2014 में इक़्तिदार में आने के बाद कांग्रेस की क़यादत वाली पहली यूपीए हुकूमत के गलत फैसलों और पॉलिसी की वजह से मईशत की हालत बहुत ख़राब थी। मोदी सरकार ने पहले गड्ढे भरने का काम किया और अब मुल्क की मईशत तेज़ रफ्तारी से तरक्की कर रही है। दरअसल पार्लियामेंट के बजट इजलास में भी एक दिन की तौसी कर दी गई है। इसका ऐलान कल ही कर दिया गया था। श्रील प्रभुपाद जी के 150वें यौम पैदाइश के मौके पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने प्रगति मैदान के भारत मंडपम में मुनक़िद प्रोग्राम में शिरकत की। 20वीं सदी में श्रील पादपू ने वैष्णव अकीदत को पूरी दुनिया की में फैलाया। उन्होंने गौड़िया मिशन की बुनियाद रखी, जिसकी वजह से हरे कृष्ण एक अवामी तहरीक बन गया। श्रीमद् भगवद गीता की तरवीज इशाअत के लिए भी श्रील पादपू प्रभुपाद ने अहम किरदार अदा किया। उन्होंने इस्कॉन की बुनियाद रखी और गौड़ीय भक्तों ने वज़ीर आज़म को आनंद संकीर्तन महामंत्र से शराबोर किया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुरु श्रील प्रभुपाद जी के एजाज़ में एक यादगारी टिकट और एक सिक्का जारी किया और प्रभुपाद की अनमोल खिदमात को याद करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी को इल्म और अकीदत के रास्ते के दरमियान मुतवाज़न किया और ख़ुशी को ज़िंदगी से जोड़ दिया।
चैतन्य महाप्रभु जैसी दैवीय विभूतियां समय के अनुसार किसी न किसी रूप से अपने कार्यों को आगे बढ़ाती रहती है। श्रील भक्ति सिद्धांत प्रभुपाद उन्हीं के संकल्पों की प्रतिमूर्ति थे। साधना से सिद्धि तक कैसे पहुंचा जाता है, अर्थ से परमार्थ तक की यात्रा कैसे होती है, श्री शील भक्ति सिद्धांत जी के जीवन में हमें पग पग पर ये देखने को मिलता है।
वज़ीर आज़म ने अकीदत के शऊर को एक मुस्बत अमल बताया। उन्होंने कहा कि अकीदत से जुड़े रहना भारतीय रिवायात से जुड़े रहने के मुतरादिफ है। वज़ीर आज़म ने कहा कि भारतीय रूहानियत इंसानी फलाह के लिए है।
कोई समाज जब अपनी जड़ों से दूर जाता है तो वो सबसे पहले अपने सामर्थ्य को भूल जाता है। जब भक्ति की बात आती है तो कुछ लोग सोचते हैं कि भक्ति, तर्क और आधुनिकता ये विरोधाभासी बातें हैं, लेकिन असल में ईश्वर की भक्ति हमारे ऋषियों का दिया हुआ महान दर्शन है। भक्ति हताशा नहीं, आशा और आत्मविश्वास है। भय भक्ति नहीं, उत्साह है, उमंग है। राग और वैराग्य के बीच में जीवन में चैतन्य का भाव भरने का सामर्थ्य होता है भक्ति में।
वज़ीर आज़म ने नौजवानों की कायदाना सलाहियतों और उनकी कामयाबियों को सराहा। वज़ीर आज़म ने कहा कि आज का नौजवान अपनी जड़ों से जुड़ा हुआ है और जदीदियत का सबूत भी दे रहा है।
आज भारत का युवा बोध और शोध दोनों के साथ में लेकर के चलता है। हमारी नई पीढ़ी अब अपनी संस्कृति को पूरे गर्व से अपने माथे पर धारण करती है। जब देश की नई पीढ़ी इतनी जागरूक हो तो ये स्वाभाविक है कि देश चंद्रयान भी बनवाए, बनाएगा और चंद्रशेखर महादेव का धाम भी सजाएगा। जब नेतृत्व युवा करेगा तो देश चंद्रमा पर रोवर भी उतारेगा और उस स्थान को शिव शक्ति नाम देकर अपनी परंपरा को पोषित भी करेगा। अब देश में वंदे भारत ट्रेन भी दौड़ेगी और वृंदावन, मथुरा, अयोध्या का कायाकल्प भी होगा।
वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने RajyaSabha के मुतअद्दिद अरकान पार्लियामेंट की अलविदाई के मौके पर ऐवान से खिताब किया। वज़ीर आज़म ने साबिक वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह की भरपूर तारीफ़ की। उन्होंने कहा कि जब भी जमहूरियत की बात होगी मनमोहन सिंह को याद किया जाएगा।
माननीय डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का स्मरण करना चाहूंगा। छह बार इस सदन में वो अपने मूल्यवान विचारों से और नेता के रूप में भी और प्रतिपक्ष में भी नेता के रूप में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। वैचारिक मतभेद, कभी बहस में छिटाकसी, वो तो बहुत अल्पकालीन होता है, लेकिन इतने लंबे अरसे तक जिस प्रकार से उन्होंने इस सदन का मार्गदर्शन किया है, देश का मार्गदर्शन किया है, वो हमेशा हमेशा जब भी हमारे लोकतंत्र की चर्चा होगी तो कुछ माननीय सदस्यों की जो चर्चा होगी उसमें माननीय डॉक्टर मनमोहन सिंह की च-, योगदान की चर्चा जरूर होगी।
कांग्रेस के ब्लैक पेपर पर तंज करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि आज मुल्क खुशहाली की नई बुलंदियों को छू रहा है, एक बेहतरीन माहौल बना है और इसी को नज़र ना लग जाए इसके लिए इस पर काला टीका लगाने की कोशिश की गई है।
आज देश पिछले 10 साल में समृद्धि के नए-नए शिखर सर कर रहा है। एक भव्य दिव्य वातावरण बना है, उसको नजर न लग जाए इसलिए काला टीका करने का आज प्रयास हुआ है। मैं उसके लिए भी खड़गे जी का बहुत धन्यवाद करता हूं, ताकि इस हमारी प्रगति की यात्रा को कोई नजर न लग जाए।
लोकसभा में मनरेगा से मुतालिक अपोजिशन के सवालों का जवाब देते हुए मरकजी वजीर अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस के दौर में मनरेगा पर 25 से 30 हज़ार करोड़ रुपए भी खर्च नहीं हुए थे, जबकि मोदी हुकूमत ने 1,10,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च किए हैं।
मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि जब मनरेगा कांग्रेस के समय थी तब पच्चीस तीस हजार करोड़ रुपया भी खर्च नहीं होता था। आज एक लाख दस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा अगर किसी ने खर्च किया तो नरेंद्र मोदी जी की सरकार में हुआ है। इस बार भी अगर पचासी हजार करोड़ का बजट रखा तो नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने रखा, और दिहाड़ी को बढ़ाने का काम भी हुआ है, विकास भी हुआ है।
There, there can't be.
और यही नहीं सर, जो किसानों के लिए, किसानों के लिए डेढ़ गुना लागत प्लस पचास परसेंट किसी ने किया तो Narendra Modi ji की सरकार ने किया।
Okay, the minister can respond, but there can't be any debate. Please sit down. No, no, no. Ji, ji.
हमने एमएसपी को बढ़ाया भी और खरीद को भी दुगने करने का काम ये हमारी सरकार ने किया है, आप पहले नहीं कर पाए थे।
Shri Kuldeep Rai Sharma ji.
किसानों के हित में सरकार ने जितना कार्य किया, और पीएम किसान सम्मान निधि दो लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए अब तक हमारी सरकार ने दिए हैं।
Okay.
और यहां तक सर ये जो सेंगोल लगा है ये तमिलनाडु के लिए मान सम्मान किसी सरकार ने दिया तो मोदी जी की सरकार ने तमिलनाडु के लिए मान सम्मान का काम किया।
Okay. Okay, okay. Okay, thank you. Shri Kuldeep ji.
और बीजेपी के सीनियर लीडर रविशंकर प्रसाद ने ब्लैक पेपर मामले पर कांग्रेस की शदीद तौर पर तनकीद की है। डीडी न्यूज़ से खास बातचीत में उन्होंने कहा कि कांग्रेस अपने काले कारनामों को छुपाना चाहती है और इसीलिए ब्लैक पेपर लेकर आई है।
बीजेपी के वरिष्ठ नेता रविशंकर प्रसाद हमारे साथ हैं। Sir, Congress party black paper लेकर आई है, श्वेत पत्र सरकार तो लाई ही है, संसद में ला रही।
ऐसा है, अपने काले कारनामों को छुपाने के लिए ब्लैक पेपर ले आ रहे हैं, ब्लैक डीड को छुपाने के लिए ब्लैक पेपर। लेकिन इन हारे हुए हताश लोगों से क्या उम्मीद की जाए? प्रधानमंत्री ने अपने दोनों सदनों के भाषण में एक एक चीज आंकड़ों से रखा है।
श्रद्धावाना राष्ट्रपति जी ने अपने अभिभाषण में एक एक आंकड़े से रखे हैं, कितनी सड़कें बनी हैं, कितने गांव में बिजली गई, ग्रामीण सड़कें बनी, क्या पूंजी निवेश हुआ, भारत कैसे दुनिया की पांचवी इकोनॉमी बन गया, भारत में कैसे हाईएस्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रहा है, कैसे मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में दुनिया की सबसे बड़ी दूसरी ताकत बन गया, आज भारत में जेट इंजन बन रहे हैं, बोइंग कंपनी आ रही है, किसानों के विकास में क्या क्या गया है, बिचौलिए बंद हो गए हैं, दस करोड़ बिचौलियों को निकाल दिया गया है जो पूरे सरकार का लाभ लेते थे। तो इतना कुछ सुनने पर भी कांग्रेस पार्टी अगर नहीं सुनती है तो मैं एक ही बात कहूंगा, अगर कांग्रेस पार्टी ने अपने काले कपड़े के साथ साथ आंखों पे पट्टी भी लगाई है तो हम क्या कर सकते हैं।
तमाम बातों का जिक्र वो कर रहे हैं कि कैसे महंगाई ऊंचे स्तर पर है और कुछ आंकड़ों के सहारे बताने की कोशिश कर रहे हैं कि रोजगार उस लिहाज से नहीं बढ़ा।
देखिए, मैं आपसे एक बात कहूंगा कि प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में यह कहा है कि नहीं कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में लगभग साढ़े सत्रह अठारह करोड़ लोग जुड़े हैं। कौन जुड़ते हैं? जो एम्प्लॉयमेंट में है वही जुड़ते हैं ना। भारत में नेशनल हाईवे बन रहा है कि नहीं, सड़कें बन रही हैं कि नहीं, भारत दुनिया की सेकंड बिगेस्ट मोबाइल मैन्युफैक्चरर बना है कि नहीं, दस करोड़ सेल्फ हेल्प ग्रुप महिलाओं के बन रहे हैं कि नहीं, आगे बढ़ रहे हैं कि नहीं। देखिए, उनकी परेशानी हम साफ साफ बोलना चाहते हैं। अगर वो समझते हैं कि भ्रष्टाचार पर कार्रवाई नहीं होगी तो और सख्त होगी। हमारे प्रधानमंत्री साफ कहे हैं कि भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस। आज एक लाख करोड़ रुपए निकले कि नहीं, उनके रिकवर हुए कि नहीं।
राहुल गांधी न्याय यात्रा निकाल रहे हैं काफी समय से।
देखिए, राहुल गांधी को हमने गंभीरता से लेना बंद कर दिया है, देश ने भी बंद कर दिया है, लेकिन आजाद है तो घूमते हैं तो घूमे, कोई दिक्कत नहीं है, और बोले, और शायद वो जितना बोलते हैं उतना ही कांग्रेस का वोट घटता है और मोदी जी के प्रति लोगों का सत्कार बढ़ता है।
बहुत बहुत धन्यवाद। रविशंकर प्रसाद ये कह रहे थे कि जो ब्लैक डीड को छुपाने के लिए एक तरह से ब्लैक पेपर लाया है और कांग्रेस और कर कह सकती है, कांग्रेस के नेता हताश और निराश हैं। कैमरामैन मनोज के साथ शैलेंद्र मिश्र, डीडी न्यूज, दिल्ली।
मरकजी वजीर अनुराग सिंह ठाकुर ने मरकजी हुकूमत के 10 साल दौरे इक़्तिदार पर ब्लैक पेपर लाने पर कांग्रेस पर हमला किया है। अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि जहां हर जगह वज़ीर आज़म की गारंटी पास हो रही है तो वहीं कांग्रेस हर रियासत में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है।
उन्होंने कहा था एक लाख सरकारी नौकरियां प्रतिवर्ष मिलेंगी, यानी कि पांच लाख साल की। अब मुख्यमंत्री कहते हैं हमने कभी सरकारी नौकरी का नहीं कहा। मोदी की गारंटी पास हो गई, मोदी की गारंटी की साख बढ़ गई, वहीं कांग्रेस की गारंटियां फेल होती नजर आती हैं हर राज्य में। कांग्रेस तड़प रही है।
केरल की एलडीएफ हुकूमत, जिसने मरकजी हुकूमत पर इक़्तिसादी तास्सुब का इल्ज़ाम लगाया है, खुद सवालों में घिरी हुई है। बीजेपी ने हकाइक के साथ जवाब देते हुए केरल हुकूमत के इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया है। बीजेपी ने कहा है कि केरल हुकूमत अपनी नाकामियों को छुपाने की कोशिश कर रही है। सच तो ये है कि केरल के हालिया बजट में टैक्स में इजाफे से लोग नाराज़ हैं। बीजेपी ने कहा कि मरकजी हुकूमत ने मालियाती कमीशन की सिफारिश पर अमल करते हुए टैक्स ट्रांसफ़र की शरह बयालीस फीसद तक बढ़ा दी है। यूपीए के दौर में ये शरह सिफर सिर्फ बत्तीस फीसद थी और इसके साथ ही सात अशारिया पाँच फीसद हिस्सा अलग से दिया गया। 2009 से 2014 के दरमियान यूपीए हुकूमत के दौरान केरल को मिलने वाली कुल मरकजी इमदाद सिर्फ सत्तर हज़ार आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए थी, तो वहीं 2017 से 2022 के दरमियान मोदी हुकूमत ने केरल को दो लाख उनतीस हज़ार आठ सौ चौवालीस करोड़ रुपए की मरकजी इमदाद दी और इसी तरह से मरकजी इमदाद में तीन सौ फीसद इजाफा रिकॉर्ड किया गया। केरल में मरकजी हुकूमत शाहराहों, रेलवे और दीगर बुनियादी ढांचे के मंसूबों पर बड़े पैमाने पर रकम खर्च कर रही है। केरल में सौ फीसद मोदी हुकूमत की तरफ से चलने वाली कई अवामी फलाई स्कीमें चलाई जा रही हैं। ये स्कीमें किसानों, ख़वातीन, सेहत और इंश्योरेंस से मुतालिक हैं। बीजेपी का कहना है कि मरकजी हुकूमत केरल के लोगों की तरक्की के लिए मुसलसल इक़दामात कर रही है, जबकि रियासती हुकूमत इसमें रुकावटें खड़ी करने में मसरूफ़ है। और कल उत्तराखंड असेंबली से मंजूर हुए यूनिफॉर्म सिविल कोड बिल पर न सिर्फ रियासत बल्कि पूरे मुल्क में खुशी की लहर दौड़ गई है। कबायली बिरादरी ने खुशी का इजहार किया है। कबायलियों की रिवायात और रस्म व रिवाज का एहतराम करते हुए इन्हें इससे दूर रखा गया है।
यूसीसी बिल के बारे में पहले से आदिवासी लोग का एक मांग था, हम लोग उसी बिल से बाहर में रखा जाए और गवर्नमेंट वही एक्सेप्ट किया है, इसलिए हम लोग वही को धन्यवाद देता हूँ।
और कांग्रेस ने यूपीए हुकूमत के 10 साल के खिलाफ मरकजी हुकूमत की तरफ से लाए जाने वाले वाइट पेपर के जवाब में मोदी हुकूमत के 10 साल पर आज एक ब्लैक पेपर जारी किया है। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने ब्लैक पेपर पेश किया।
हम एक आज Black paper against the government निकाल रहे हैं, क्योंकि वो हमेशा अपनी बात को पार्लियामेंट में जब रखते हैं तो बार-बार अपनी कामयाबियों को सुनाते हैं और उनके फेल्यूर्स को छुपाते हैं।
और सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में विविधता का अमृत महोत्सव एक सकाफती ओडिसी का इफ्तिताह किया। ये चार रोज़ा सकाफती त्यौहार शुमाल मशरक़ी भारत की खुशहाली के लिए वक्फ है और इस मौके पर मरकज़ी वज़ीर जी किशन रेड्डी, आठ शुमाल मशरक़ी रियासतों के गवर्नर, मरकज़ी वज़ीर कानून अर्जुन राम मेघवाल, मरकज़ी वज़ीर किरण रिजिजू भी मौजूद थे। इस तकरीब का एहतमाम वज़ारत सकाफत और शुमाल मशरक़ी ख़ित्ते की तरक्की की वज़ारत ने मुश्तरका तौर पर उड्डयन उत्सव 2024 के हिस्से के तौर पर किया है। मेले का मकसद रिवायती दस्तकारी, हैंडलूम, ज़राई मसनूआत के तबादले को फ़रोग़ देना और शुमाल मशरक़ी ख़ित्ते की तरक्की है। ये मेला रिवायती फ़नून, दस्तकारी और सकाफतों के इम्तिजाज के ज़रिए शुमाल मशरक़ी भारत के भरपूर तनव्वो को ज़ाहिर करेगा। सयाहों के लिए दाखिला मुफ्त होगा और वो सुबह 10 बजे से रात 8 बजे तक मेला देख सकेंगे। इस मौके पर सदर जमहूरिया ने कहा कि यहाँ लगाए गए स्टॉल्स में शुमाल मशरिक की जो झलक नजर आ रही है वो मुतासिर कुन है। भारत ने 2024 के ग्रैमी अवार्ड्स में कुल 5 अवार्ड्स जीते हैं और इस साल के ग्रैमी अवार्ड्स का इनेकाद लॉस एंजलिस में हुआ। जाकिर हुसैन के साथ शंकर महादेवन के बैंड शक्ति ने ग्रैमी 2024 में बेहतरीन ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड जीता है। शंकर महादेवन ने इस खुशी में इसका खुशी का इजहार करते हुए कहा है कि उनके लिए ख्वाब के पूरा होने जैसा है।
We have won in the best global album category, which is, I think, a very, very prestigious thing. And for me, it's really a dream come true because ये जो बैंड था, ये बैंड सिर्फ मैं सुना करता था और बस उनका कैसेट सुन के उसे सीखने की कोशिश कर रहा था। 20 साल बाद मैं उसके बैंड का पार्ट बन गया। I became a part of that band और 25 साल उनके साथ टूर किया and finally here we have got the Grammys.
और आंध्र प्रदेश के साबिक वज़ीर आला और तेलुगु देशम पार्टी के सदर चंद्रबाबू नायडू ने कल वज़ीर दाखिला अमित शाह से उनकी रिहाइश गाह पर मुलाकात की। आइंदा लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र इस मीटिंग को बीजेपी से हाथ मिलाने के इशारे के तौर पर देखा जा रहा है।
मरकज़ी वज़ीर स्मृति ईरानी ने कांग्रेस पर हमला करते हुए कहा है कि उत्तर प्रदेश का अमेठी 48 सालों से तरक्की से महरूम रहा, जबकि लोकसभा में इसकी नुमाइंदगी गांधी ख़ानदान के लोग करते रहे। लोकसभा में बजट इजलास के दौरान हुई बहस में स्मृति ईरानी ने बुध को कहा कि इस पार्लिमानी हल्के की तरक्की 2014 में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के इक़्तिदार में आने के बाद ही शुरू हुई थी। और राष्ट्रीय लोक दल के एनडीए के साथ इत्तेहाद के बारे में कयास आराइयाँ तेज़ हो गई हैं। इस मौजू पर आरएलडी के कौमी तर्जुमान पवन आगरी ने कहा है कि उनके सियासी कद को देखते हुए कई पार्टियां उन्हें इत्तेहाद की दावत दे रही हैं और हम फैसला करेंगे कि हम किसके साथ मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। हम इस जमात के साथ इत्तेहाद करके इलेक्शन लड़ेंगे जो अवाम और किसानों के मफादात में हो और हमारे मुतालबात पर मुत्तफ़िक़ हो। मरकज़ी वज़ीर इत्तलाआत नशरियात अनुराग सिंह ठाकुर ने उत्तराखंड असम्बली में यकसा सिविल कोड बिल की मंजूरी पर रियासती हुकूमत को मुबारकबाद दी है।
ने कहा था यूनिफॉर्म सिविल कोड लाएंगे, जनता ने हमें अपना आशीर्वाद दिया और हमारी सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उत्तराखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड लेकर आए हैं।
17 फरवरी को राजस्थान के जैसलमेर में भारतीय फ़िज़ाइया का प्रोग्राम वायु शक्ति 2024 का इनेकाद किया जा रहा है। इस सिलसिले में तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। फ़िज़ाइया के इस जंगी मश्क में मुल्की साख्त के तेजस, प्रचंड और ध्रुव समेत 121 तैयारे शामिल होंगे, जिनमें राफेल, मिराज 2000, सुखोई और 30 M K I, Jaguar, Hawk C एक सौ तीस जे, चिनूक, अपाचे और एम आई सत्रह भी शामिल होंगे। इस मश्क में भारतीय फ़िज़ाइया की जारहाना और दिफाई सलाहियतों का मुजाहिरा किया जाएगा।
This is one of the youngest air bases of the Indian Air Force. It was commissioned in the year 2011 to fill in the strategic gap, uh, between Jodhpur and Nal, which was, uh, utilized by our adversaries in the earlier wars. This, uh, base houses the Mi-17 class of helicopters, and in addition, we also have the indigenous, uh, SHW system, that is the Akash missile defense system. Coming to, uh, Vayu Shakti exercise per se, we have a mix of various helicopters operating from base, as also other fighters. Starting with the fighters, we have got the Mirage 2000s operating from here. You will see four Mirages in action, dropping, uh, uh, 250 kgs high-speed low-drag bombs.
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक बार फिर से रिपो रेट को बरकरार रखने का फैसला किया है। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास की सरबराही में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग 6 फरवरी को शुरू हुई थी, जिसके नताइज का ऐलान आज आरबीआई के गवर्नर ने किया। मरकजी बैंक ने एक बार फिर से रेपो रेट को बरकरार रखते हुए इसमें कोई तब्दीली नहीं की है। आरबीआई ने मुसलसल छठी बार रेपो रेट को छह आशारिया पाँच फीसद पर बरकरार रखने का फैसला किया है। मरकजी बैंक ने आखिरी बार 8 फरवरी 2023 को रेपो रेट में 25 बेसिस पॉइंट का इजाफा करके छह आशारिया पाँच फीसद किया था। वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमन के जरिए उबूरी बजट पेश करने के बाद ये आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की पहली मीटिंग थी।
After a detailed assessment of the evolving macroeconomic and financial developments and the outlook, the Monetary Policy Committee, that is MPC, decided by a 5 to 1 majority to keep the policy rate unchanged at 6.5%. Consequently, the standing deposit facility rate remains at 6.25% and the marginal standing facility, that is MSF rate, and the bank rate at 6.75%.
और आरबीआई के गवर्नर ने कहा है कि माली साल 2024 में भारत की हकीकी जीडीपी नमू का तखमीना सात फीसद से ज़्यादा रखा गया है। आरबीआई के गवर्नर ने मजीद कहा कि भारतीय करेंसी पिछले एक साल से मुस्तहकम है और मुस्तकबिल में भी इसी तरह बरकरार रहेगी। उन्होंने कहा कि महंगाई की शरह में कमी आई है और साल 2024 में महंगाई की शरह में मजीद कमी मुतवक्के है। और खेल की खबरों में जसप्रीत बुमराह आईसीसी की ताज़ा तरीन दर्जेबंदी में दुनिया के नंबर एक टेस्ट बॉलर बन गए हैं। बुमराह टेस्ट रैंकिंग में टॉप करने वाले पहले हिंदुस्तानी तेज गेंदबाज हैं। बुमराह ने इंग्लैंड के खिलाफ विशाखापट्टनम में खेले गए दूसरे टेस्ट में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया था। ये test ICC world test championship series का हिस्सा था और इससे कबल सिर्फ, सिर्फ तीन हिंदुस्तानी स्पिनर्स ने यह कारनामा अंजाम दिया था। टेस्ट रैंकिंग में हिंदुस्तानी फास्ट बॉलर में कपिल देव, दूसरे जहीर खान और तीसरे नंबर पर पहुंच चुके हैं। और इसी के साथ ही हमारा खबरनामा यह ख़त्म पजीर होता है। हमारी पूरी टीम को दे इजाज़त। आदाब।